दिनों तक चलाश करने के बाद समंदर में पंडुबी का मलबा मिला। टाइटन पंडुबी के लापता होने के बाद से ही पूरी दुनिया में लोग उसमें सवार पांच लोगों की सलामती की दुआ कर रहे थे। पंडुबी 18 जून को टाइटनिक जहाज का मलबा दिखाने के लिए कैनेडा के न्यूफांडलेंड से रवाना हुई थी। टाइटन पंडुबी का मलबा टाइटनिक जहाज के मलबे के नजदीक मिला। करने के बाद अमेरिकी कोस्ट गार्ट के अधिकारियों ने इस हादसे में मारे गए सभी लोगों को शद्धांजली दी। टाइटन पंडुबी में पांच लोग सवार थे। इन में ब्रिटन के कारोबारी हैमिश हार्डिंग भी थे जो एरक्राफ्ट कंपनी अक्शन इविएशन के चेमिन थे। उनके साथ पाकिस्तान के सबसे अमीर कारोबारी शहजादा दाओद और उनके बेटे सुलिमान भी इस पंडुबी में सवार थे। इनके अलावा फ्रांस की नौसेना के अधिकारी पॉल हिंड्री और टाइटन पंडुबी बनाने वाली कंपनी ओशन गेट के सीओ स्टॉक्टन रश भी इसमें मौजूद थे। चलने वाली ओडिसियस 6 के मशीन की सबसे बड़ी भूमिका रही। अमेरिकी कोसगार्ट के मुताबिक इस मशीन को अमेरिका की एक कंपनी ने बनाया है जो समंदर की सते तक जाने में सक्षम है। और इसी मशीन ने 22 फीट लंबी टाइटन पंदुब़ी की तलाश में टाइटनिक जहाज के आसपास के पूरे इलाके को च्छान मारा। दावा है कि काफी तलाशी के बाद औरिसियस 6 के मशीन को टाइटानिक जहाज के नजदी की टाइटन पंडुबी का मलबा मिला इस बीच अमेरिकी नौसेना ने दावा किया कि उसके खुफिया थ्यार ने टाइटन पंडुबी में हुए धमाके की आवाज सबसे पहले सुनी थी अमेरिकी नौसेना के बताबिक उसने कई दिन पहले ये आवाज उसी जगा सुनी जहां अन्तिम बार टाइटन पंडुबी ने अपने जहाज से संपर्ख किया था और इसके लिए अमेरिकी नौसेना ने एक ऐसे खुफिया उपकरन का इस्तमाल किया जो समंदर की गहराईयों में किसी भी आवाज को आसानी से सुन सकता है दावा है कि 18 जून यानि जिस दिन टाइटन पंडुबी पांच लोगों को लेकर टाइटानिक जहाज का मलबा दिखाने के लिए रवाना हुई थी उसी दिन अमेरिकी नौसेना ने एटलांटिक महसागर में धमाके की आवाज सुनी थी लेकिन खबर है कि वो फिना सुबूत किसी नतीजे पर पहुंचना नहीं चाहती थी इसी वज़े से अमेरिकी नौसेना ने ये बात छपा कर रखी मीडिया रिपोर्ट के मताबिक अमेरिकी नौसेना ने जिस खुपिया उपकरन से धमाके की आवाज सुनी थी उसका इस्तमाल दुश्मन के पंडुपियों पर नजर रखने के लिए किया जाता है